नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर collar neck design लाई हूँ जो मैंने flat round neck collar में बनाई है। और फ्रेंड्स, इसकी पूरी डिटेल जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। collar kurti मैंने कट कर रखी है। collar kurti की कटिंग की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब यहाँ पर हमें गले की चौड़ाई तीन इंच लेनी है। तीन इंच पे हम पहले इस तरीके से मार्क कर लेंगे। यहाँ जो बैक पैनल है वो मैंने एक इंच ऊंचा कट किया है, तो जो बैक पैनल का नेक है वो हमें इस तरीके से एक इंच तक कट करना है। यहाँ गले की चौड़ाई हम चौथाई इंच तक बढ़ा देंगे। इस तरीके से हमें बैक पैनल को कट करना है। अब फ्रंट पैनल में हमें गले की चौड़ाई तीन इंच ही लेनी है और गले की लंबाई चार इंच लेनी है। अब इन मार्क्स को मिला के हम राउंड नेक शेप दे देंगे। अब इसकी भी हम पहले कटिंग कर लेंगे। अब इस पैटर्न में जो मैंने प्लैकेट बनाया है उसके लिए हम ये फोल्डिंग पेस्टिंग पेपर लेंगे। यहाँ पर करीब ढाई इंच पे एक मार्क करना है। अब यहाँ ढाई इंच तक हम इस तरीके से शेप देंगे और नीचे हमें छः इंच लंबा प्लैकेट रखना है, तो छः इंच तक हम एक मार्क करेंगे। यहाँ इस तरीके से अंदर की तरफ चौथाई इंच का गैप रखकर और मार्क कर लें। अब इसको हम इस तरीके से एक इंच चौड़ा कट कर लेंगे। अंदर की तरफ भी इस तरीके से हमें कटिंग करनी है। ये हमारा प्लैकेट बनेगा। अब इसको मैंने कपड़े के ऊपर चिपका दिया है। बाहर की तरफ हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। अब फ्रंट पैनल को सीधा रखें और इसके ऊपर इस प्लैकेट को अच्छे से सेट कर लें। अब इस पूरे प्लैकेट को हमें स्टिच कर लेना है। देखिए, जैसे मैंने दिखाया है सेम इसी तरीके से पूरे शेप को स्टिच कर लें।
अब हम अंदर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेंगे। सभी कोनों पे छोटे कट लगा दें और इस पेस्टिंग स्ट्रिप को पीछे की तरफ घुमा दें। देखिए इस तरीके से हमारा प्लेकेट रेडी है। अब इस पूरी प्लेकेट पर हम ये डोरी वाली पाइपिंग लगाएंगे। डोरी वाली पाइपिंग मैंने रेडी कर रखी है। डोरी वाली पाइपिंग लगाने के लिए मशीन में हमेशा हाफ प्रेशर फुट का यूज़ करें, उससे आप फिनिशिंग के साथ ये डोरी वाली पाइपिंग लगा पाएंगे। देखिए इस तरीके से पूरे प्लेकेट पर हम इसे अच्छे से स्टिच कर लेंगे। यहाँ एक साइड तक लगाने के बाद इसे हम कट करके और फिर से दोबारा लगाना स्टार्ट करेंगे, तो इससे कोनों की फिनिशिंग भी अच्छे से आएगी। देखिए अब यहाँ तक हम फिर से कट करके और फिर से लगाना स्टार्ट करेंगे। इस तरीके से पूरी प्लेकेट पर हमें ये कोट पाइपिंग लगानी है। अब इस प्लेकेट को बंद करने के लिए हम एक इस तरीके से फोल्डेड कपड़े की स्ट्रिप लेंगे और जितनी प्लेकेट है उससे करीब एक इंच लंबी कट करें। अब इसको हम प्लेकेट के नीचे की तरफ रखकर इस तरीके से यहाँ स्टिच करेंगे। अब यहाँ एक साइड तक स्टिच करने के बाद इसे मशीन से निकाल लें। अब पहले इस स्ट्रिप पर हम लूप्स लगाएंगे। लूप्स के लिए मैंने ये पतली डोरी से लूप्स कट कर रखे हैं। लूप्स सभी एक ही साइज़ के होने चाहिए। अब इस तरीके से हम पहले यहाँ कंटिन्यू लूप्स लगाएंगे। इस तरीके से आप पहले लूप्स लगाएंगे तो आपके दूसरी साइड प्लेकेट स्टिच करने में आसानी होगी। अब लूप्स लगाने के बाद प्लेकेट का जो दूसरा साइड है उसको हम इस तरीके से इसके ऊपर अच्छे से सेट करके और दूसरी साइड भी स्टिच कर लेंगे। ये प्लेकेट हमारा पूरा रेडी हो चुका है। अब हम शोल्डर जॉइन कर लेंगे। बैक पैनल और फ्रंट पैनल को दोनों को आमने सामने रखकर और यहाँ शोल्डर लाइन को जोड़ लें।
अब शोल्डर जोड़ने के बाद नेक को हमें इस तरीके से फोल्ड रखना है। अब यहाँ पूरे नेक पर टेप को घुमाते हुए हम कॉलर की मेज़रमेंट लेंगे। यहाँ मेरी मेज़रमेंट में कॉलर आ रहा है सवा दस इंच का। अब कॉलर कट करने के लिए हम ये पेस्टिंग पेपर लेंगे। इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, बंद वाली साइड अपनी तरफ रखनी है। अब यहाँ पहले हम एक स्ट्रेट लाइन खींचेंगे। यहाँ गले की चौड़ाई तीन इंच, गले की लंबाई चार इंच, इस तरीके से हमें मार्क करना है। अब यहाँ तक एक लाइन खींच लें। अब यहाँ कोने पर करीब सवा इंच पे हमें एक मार्क करना है। अब यहाँ से हम इस तरीके से गोलाई बनाएंगे और कॉलर का शेप देंगे। अब जितना आपको लंबा कॉलर बनाना है उसकी एक बार मेज़रमेंट कर लें। यहाँ हमें सवा दस इंच का चाहिए तो हम इस तरीके से मेज़रमेंट करके और सवा दस इंच पे एक मार्क कर लेंगे। अब यहाँ तक हमें कॉलर की मार्किंग करनी है। अब यहाँ एक इंच चौड़ा हमें कॉलर बनाना है। इस तरीके से पूरा कॉलर का शेप एक बार फिर से दे दें। ये कॉलर की पूरी मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये हमारा फ्लैट राउंड कॉलर कट हो चुका है। इसको कपड़े के ऊपर चिपका दें और इस तरीके से कटिंग कर लें। अब कॉलर के एक साइड भी हम यहाँ पर दो लूप्स लगा लेंगे। लूप्स लगाने के बाद अब कॉलर को नीचे की तरफ से एक फोल्ड कर लें। पूरा कॉलर हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। अब उसके बाद एक एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है जिसके ऊपर हम इस कटिंग को रखेंगे। अब यहाँ अंदर की तरफ हमें कॉलर को स्टिच कर लेना है। पूरे कॉलर को एंड तक स्टिच कर लें।
अब यहाँ भी हम अंदर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेंगे। यहाँ पूरे राउंड शेप पर छोटे कट लगा दें। नीचे की तरफ जो हमने कपड़ा रखा था उसमें भी सिलाई का हमें एक्स्ट्रा रखना है। अब कॉलर को सीधा कर लें। कॉलर को सीधा करने के बाद इसे एक बार अच्छे से आयरन कर लें। अब कॉलर को यहाँ इस तरीके से फोल्ड करके एक सेंटर में हम मार्क करेंगे। कुर्ती के बैक साइड भी हम सेंटर में इस तरीके से एक मार्क कर लेंगे। अब कुर्ती को उल्टा रखकर यहाँ से हमें कॉलर लगाना स्टार्ट करना है। देखिए, जितना हमने सिलाई का छोड़ा है उतना पूरा कपड़ा हमें अंदर की तरफ दबाना है। ये फ्लैट राउंड कॉलर है तो इसे अच्छे से स्टिच करने के लिए यहाँ नेक पर आप पहले छोटे कट लगा दें तो आपको ये फ्लैट राउंड कॉलर लगाने में बहुत ही आसानी होगी। तीरे को दोनों तरफ इस तरीके से खोल दें और कॉलर को स्टिच करें। अब जो हमने कॉलर पर और कुर्ती पर सेंटर में मार्क किया था दोनों एक जगह पर मिलने चाहिए। इस तरीके से दोनों तरफ का कॉलर आपका एकदम बराबर बैठेगा। अब इस तरीके से कॉलर को घुमाते जाएं और पूरे नेक पर स्टिच करें। यहाँ फिर से राउंड नेक पर हम छोटे कट लगा देंगे और इस कॉलर को स्टिच करेंगे। पूरा कॉलर इस तरीके से स्टिच होने के बाद अब इसे हमें मशीन से निकालना है और कुर्ती को सीधे तरफ घुमाना है। अब कॉलर को हम इस तरीके से बाहर की तरफ फिर से घुमाएंगे और यहाँ किनारी पर स्टिच करेंगे। कॉलर को लगाने के टाइम अगर आपकी स्टिच एकदम परफेक्ट आई है तो बाहर की स्टिच करने में भी आपको आसानी होगी। देखिए, इस तरीके से पूरा कॉलर हमारा स्टिच हो चुका है। अब प्लैकेट और कॉलर पर जितने हमने लूप्स लगाए हैं उतने उनके सामने हम बटन्स लगा देंगे और इस तरीके से कॉलर को कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये neck design पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। Thank you watching for this video.